Hello friends, once again welcome in MarketMania YouTube channel. मैं हूं विवेक दत्ता। कैसे हैं आप लोग? दोस्तों, आज हम जो बात करेंगे वो SEO इंटरव्यू क्वेश्चन के ऊपर बात करेंगे। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो फर्स्ट टाइम इंटरव्यू देने के लिए जब जाते हैं SEO का तो बहुत घबरा जाते हैं कि क्या क्वेश्चन पूछा जाएगा, किस टाइप का क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो अब आज हम उसी टॉपिक पे बात करेंगे, किस टाइप का क्वेश्चन पूछा जाता है फ्रेशर्स से जब वो इंटरव्यू देने के लिए आता है SEO के लिए। ये सोच के बहुत सारे लोग घबरा जाते हैं कि पता नहीं आज क्या पूछेंगे, क्या पूछेगा, दे पाएंगे नहीं दे पाएंगे। आपको बिल्कुल भी नहीं घबराना है, आपको बिल्कुल नॉर्मल होकर इंटरव्यू देना है, क्योंकि जब आप एज ए फ्रेशर इंटरव्यू देने के लिए जाते हो तो आपसे बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन पूछा जाता है, कोई ज़्यादा हाई लेवल की क्वेश्चन नहीं पूछी जाएगी। आपसे नॉर्मल सा पूछा जाएगा कि SEO के बारे में आप कितना जानते हैं, आपको उस टाइप से जज किया जाएगा कि आपको SEO कितना आता है, आप कितने पानी में हो। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि फ्रेशर लेवल पे जब आप इंटरव्यू देने के लिए आते हो तो आपको किस में काउंट किया जाता है। फ्रेशर लेवल में अगर आपके पास मान लेते हैं सिक्स मंथ का एक्सपीरियंस है SEO में, या आप क्या कहते हैं कहीं पे इंटर्नशिप किए हो सिक्स मंथ का, लेकिन आप किसी भी लाइव प्रोजेक्ट पे वर्क नहीं किए हो, ठीक है। अगर आपने सिक्स मंथ का इंटर्नशिप किया किसी कंपनी के अंदर, या कहीं से आप SEO सीख के किसी इंस्टीट्यूट से सिक्स मंथ का या वन ईयर का आपने सीखा है, उसके बाद आप इंटर्नशिप की हो, फिर भी आप जा रहे हो इंटरव्यू देने के लिए, तो एज ए आपको फ्रेशर ही काउंट किया जाएगा, क्योंकि आपके पास किसी भी लाइव प्रोजेक्ट पे वर्क करने का कोई एक्सपीरियंस नहीं होता है, क्योंकि इंटर्नशिप में भी उतने अच्छे प्रोजेक्ट नहीं मिलते हैं और आपको फ्रेशर ही काउंट करते हैं। तो आज जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो आपके लिए कर रहे हैं, ये बिल्कुल फ्रेशर्स लेवल के लिए है जो कि इंटरव्यू देने के लिए जाते हैं कि किस टाइप से क्वेश्चन पूछा जाता है, क्या क्या आपसे पूछा जाता है। तो आज जो फ्रेशर से मोस्ट इंपोर्टेंट जो क्वेश्चन होता है, जो बहुत बेसिक सा क्वेश्चन होता है, जो हर इंटरव्यू में पूछा जाता है, उसके बारे में हम आपसे डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले जो पूछा जाता है जब आप जाते हैं इंटरव्यू देने के लिए, सबसे पहला क्वेश्चन जो है आपसे पूछते हैं कि SEO क्या है। तो हम अपने वेबसाइट को किसी भी सर्च इंजन में रैंक कराने के लिए जो प्रोसेस करते हैं उसको हम SEO बोलते हैं। SEO सर्च इंजन का, Search Engine Optimization का शॉर्ट फॉर्म है। आपको ज़्यादा डिटेल्स में आंसर नहीं देना है, क्योंकि आप एज ए फ्रेशर वहां पे गए हो इंटरव्यू के लिए, और वो भी आपको फ्रेशर ही जज कर रहा है कि आप कितने पानी में, आपको कितना नॉलेज है SEO के बारे में। हो सकता है कि आपसे वो पूछते कि SEO के जो दो टाइप है वो कौन से हैं। आपको पता है कि ऑन पेज SEO होता है, ऑफ पेज SEO होता है, और एक टेक्निकल SEO भी होता है। लेकिन आपसे उसने क्या पूछा कि वो दो टाइप कौन से हैं SEO के, तो आपको ऑन पेज और ऑफ पेज बताना है। टेक्निकल SEO जो है वो ऑन पेज और ऑफ पेज का मिक्सचर है। फिर जो सेकंड क्वेश्चन है वो आपसे पूछ सकता है कि कीवर्ड क्या होता है, कौन कौन से टाइप के कीवर्ड होते हैं।
तो आपको यहाँ पे बताना है कि कीवर्ड जो होते हैं वो दो टाइप के होते हैं, एक प्राइमरी कीवर्ड होता है, दूसरा सेकेंडरी कीवर्ड होता है। अभी हम SEO पॉइंट ऑफ व्यू से बोल रहे हैं। क्या होता है SEO पॉइंट ऑफ व्यू से दो टाइप के कीवर्ड होते हैं, प्राइमरी कीवर्ड और secondary keyword. Primary keyword single word होता है, ठीक है, सिंगल वर्ड या टू वर्ड का होता है, और सेकेंडरी कीवर्ड जो होता है वो मोर देन टू वर्ड और थ्री वर्ड होता है। फॉर एग्जाम्पल बेस्ट इंटरव्यू, अभी हम इंटरव्यू से बात, इंटरव्यू से रिलेटेड बात कर रहे हैं, इसलिए हमने इंटरव्यू वाला ही टर्म ले लिया आपको एग्जाम्पल में समझाने के लिए। तो for example best interview primary keyword हो गया और SEO best interview secondary keyword हो गया। हमने क्या एग्जाम्पल समझाया था आपको, हमने कैसे समझाया था कि अगर सिंगल या टू वर्ड का कीवर्ड है तो वो प्राइमरी कीवर्ड में जाएगा और मोर देन टू वर्ड और थ्री वर्ड हमारा सेकेंडरी कीवर्ड में जाएगा। और उसके बाद उसने क्या पूछा था, कीवर्ड क्या होता है। तो जब जब भी हम कुछ किसी भी सर्च इंजन में सर्च करने के लिए जो टाइप करते हैं ना, उसको हम कीवर्ड बोलते हैं, उसको सर्च टर्म बोलते हैं। थर्ड क्वेश्चन वो आपसे पूछ सकता है कि किसी भी पेज को आप रिडायरेक्ट करने के लिए कौन सा मेथड यूज करते हो। तो आपको बताना है अगर हम किसी पेज को परमानेंटली रिडायरेक्ट करते हैं तो 301 यूज करेंगे, और अगर टेम्पोररी रिडायरेक्ट करते हैं तो 302 यूज करेंगे। ये कीवर्ड होते हैं। 301 कहाँ पे यूज होता है, जब हम किसी पेज को परमानेंटली डिलीट कर देते हैं, मतलब अब दोबारा वो पेज हमारा नहीं आएगा, तो उसके जगह पे जब हम नया पेज क्रिएट करते हैं तो हम क्या करते हैं, पुराने पेजेस को नए वाले पेजेस पे रिडायरेक्ट कर देते हैं। और टेम्पोररी में क्या करते हैं कि मान लो सपोज अभी हमारा बेस्ट इंटरव्यू क्वेश्चंस का एक पेज है, ठीक है, और उसको फॉर द टाइम बीइंग हमने उसको हटा दिया है और हमने एक इंटरव्यू क्वेश्चन का पेज बना दिया है। तो हम क्या करेंगे, बेस्ट इंटरव्यू क्वेश्चन वाला जो पेज है उसको हम इंटरव्यू वाले पे रिडायरेक्ट कर देंगे 302, क्योंकि ये पेज हमारा दोबारा आएगा। फिर आपसे पूछ सकता है कि बैकलिंक क्या होता है। बैकलिंक अगर किसी थर्ड पार्टी साइट से हमारे साइट पे कोई लिंक आ रहा है तो उसको हम बैकलिंक बोलते हैं, ठीक है। तो आपको बिल्कुल सिंपल आंसर देना है, घबराना नहीं है, आराम से आंसर देना है, क्योंकि वो सिर्फ आपको जज कर रहा है कि आप कितने पानी में हो। आप ज्यादा ओवर स्मार्ट बन के आंसर मत दीजिए, क्योंकि उसको पता है कि बैकलिंक क्या होता है। आपको जितना क्वेश्चन पूछा जाए उतना ही आंसर देना है, क्योंकि आप जो आंसर दे रहे हैं उसी आंसर के अकॉर्डिंग नेक्स्ट क्वेश्चन वो आपसे पूछेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा ये आपके आंसर पर डिपेंड करता है। फिर वो आपसे पूछेगा कि कीवर्ड डेंसिटी क्या होता है और कितने हमें यूज करने चाहिए। तो दोस्तों कीवर्ड डेंसिटी जो होता है, अगर हम पर्टिकुलर कोई कीवर्ड है, ठीक है, उसको अपने पोस्ट में या अपने पेज में कितने बार यूज कर रहे हैं, ठीक है, उसका जो परसेंटेज होता है वो है कीवर्ड डेंसिटी। सपोज अगर हम एक हम पेज क्रिएट करते हैं, उसमें हम 100 वर्ड का एक कंटेंट है और उसमें हमने 4 बार यूज किया है कीवर्ड। मान लेते हैं हम इंटरव्यू, बेस्ट इंटरव्यू ही एक कीवर्ड है हमारा, तो हम एक पेज बनाए best interview question for SEO, ठीक है, तो हम उस पेज में देखेंगे और 100 वर्ड का हमारा पूरा आर्टिकल है, तो उसमें हम बेस्ट इंटरव्यू कितनी बार यूज किए हैं, तो टोटल वर्ड को हम डिवाइड कर देंगे नंबर ऑफ यूजेस कीवर्ड, तो वो हमारा कीवर्ड डेंसिटी हो जाता है। फिर आपसे पूछ सकते हैं कि ऑल टैग क्या होता है। तो दोस्तों इमेज के अंदर जो हम टैग यूज करते हैं, ऑल टैग मतलब अल्टरनेटिव टैग, जिससे कि इमेज को आइडेंटिफाई कर पाए क्रॉलर कि ये इमेज किस चीज के बारे में है, तो ऑल टैग हम इमेज के अंदर यूज करते हैं। फिर आपसे वो पूछ सकते हैं कि टाइटल का लेंथ कितना होना चाहिए या डिस्क्रिप्शन का लेंथ कितना होना चाहिए, कितने कैरेक्टर का होना चाहिए, कितने कैरेक्टर का आप यूज करते हो। तो आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है, आप बताइए वहां पे कि टाइटल जो है 60 टू 70 कैरेक्टर का होना चाहिए इंक्लूडिंग स्पेस, और डिस्क्रिप्शन जो है हमारा 200 टू 250 कैरेक्टर्स का होना चाहिए। ओके, इसी क्वेश्चंस को वो अलग तरीके से भी पूछ सकते हैं कि मेटा टैग की लेंथ कितनी होती है। ठीक है, तो यहाँ पे आप घूमिएगा नहीं, आपसे वो पूछ रहे हैं मेटा टैग की लेंथ कितनी हो सकती है, कितना होना चाहिए मेटा टैग की लेंथ। ठीक है, तो सिर्फ दो ही ऐसे मेटा टैग है जिसमें लेंथ डिफाइन है, पहला टाइटल और दूसरा डिस्क्रिप्शन। तो आपको यहाँ पे बताना है कि टाइटल हमें 60 टू 70 कैरेक्टर्स का इंक्लूडिंग स्पेस यूज करना है, हम कर सकते हैं, और डिस्क्रिप्शन 200 टू 250 कैरेक्टर्स। ओके, अगेन वो आपसे पूछ सकते हैं कि आप अपने SEO नॉलेज को एनहेंस करने के लिए कौन सा साइट रेगुलरली विजिट करते हो या आप कैसे करते हो। तो आप जो साइट फॉलो करते हैं लेटेस्ट अपडेट को जानने के लिए, नॉलेज गेन करने के लिए कि लेटेस्ट अपडेट क्या है, क्योंकि आपको पता है कि SEO एक डायनामिक फील्ड है, इसमें हमेशा कुछ ना कुछ चेंजेस आते रहते हैं। तो जो आप साइट फॉलो करते हैं लाइक सर्च इंजन लैंड हो गया, SEO मौज हो गया, मौज डॉट कॉम हो गया, ठीक है, या किसी की आप अगर ब्लॉग फॉलो करते हैं तो आपको वहां पे एक दो साइट उनको बताना है कि हम इस साइट को रेगुलरली विजिट करते हैं, ठीक है, नए इन्फॉर्मेशन गेन करने के लिए, अपने आप को अपडेट रखने के लिए। देन एक और क्वेश्चन है जो बहुत पूछा जाता है कि डू फॉलो क्या होता है और नो फॉलो क्या होता है। नो फॉलो में क्या होता है कि हम सर्च इंजन को इन्फॉर्म करते हैं कि इस पेज को आपको इंडेक्स नहीं करना है, मतलब जिस पेजेस को या जिस यूआरएल्स को हम चाहते हैं कि सर्च इंजन क्रॉल नहीं करे, उसको इंडेक्स नहीं करे, उस उस यूआरएल्स पे वहां पे हम वो जो लिंक होता है हमारा वो क्लिकेबल तो होता है, बट वहां पे हम नो फॉलो लगा देते हैं। मतलब हम सर्च इंजन या क्रॉलर या बॉट को इंटीमेट करते हैं कि आपको इसको इंडेक्स नहीं करना है, हम नहीं चाहते कि ये इंडेक्स हो और सर्च इंजन में ये आए। और डू फॉलो में क्या होता है कि हम जिस भी पेज को बाय डिफॉल्ट सारा यूआरएल जो होता है वो डू फॉलो होता है, ठीक है। तो हम जिसको इंडेक्स कराना चाहते हैं वो डू फॉलो के अंदर आता है। अब एक और भी क्वेश्चन आजकल लोग पूछने लग गए हैं कि SEO और SEM में क्या डिफरेंस है। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, लेकिन बहुत लोग इसका घबरा के गलत आंसर देते हैं। तो आपको बिल्कुल भी घबराना है, बिल्कुल कूल होके आंसर देना है। Search engine optimization में हम नेचुरली अपने साइट को प्रमोट करने के लिए, सर्च इंजन में प्रमोट करने के लिए जो वर्क करते हैं वो SEO के अंदर आता है। और SEM में क्या होता है कि पेड मीडियम होता है। SEM का मतलब ये होता है search engine marketing, मतलब पे पर क्लिक। तो मेजर जो डिफरेंस होता है वो SEO हम बिल्कुल फ्री होता है, नेचुरली हम करते हैं, और SEM में पेड के थ्रू हम अपना प्रमोशन करते हैं, करेक्ट। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा न्यू वीडियोस की। अगर आपका कोई भी क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में आप हमको पूछ सकते हैं, हम आपके क्वेश्चंस का आंसर देंगे। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और इसको अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर भी कीजिए। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.